आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि झारखंड में ugpg एडमिशन के लिए Chancellor Portal में किस तरह से रजिस्ट्रेशन करते हैं, तो स्टेप बाय स्टेप हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले Chancellor Portal के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। उसके बाद साइन अप पे क्लिक करना है। साइन अप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट में फुल नेम अपना लिखना है, यानी कि जिस कैंडिडेट का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है उसका फुल नेम डालना है। नेम डालने के बाद यहाँ पे सेकंड कॉलम में ईमेल आईडी मांगा जा रहा है, तो यहाँ पे ईमेल आईडी को भी हम डाल लेते हैं। अब यहाँ पे थर्ड नंबर पे यूजर आईडी क्रिएट करना रहता है, तो हम यहाँ पे यूजर आईडी में कैंडिडेट का नाम लिख लेते हैं और अंडर स्कोर दे के कोई भी डिजिट दे देते हैं। अब फोर्थ कॉलम में यहाँ पे मोबाइल संख्या डालना है, तो हम यहाँ पे सबसे पहले मोबाइल संख्या फिलअप कर लेते हैं। मोबाइल संख्या डालने के बाद यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट करना है, तो कोई भी पासवर्ड यहाँ पे हम डाल लेते हैं। नेक्स्ट कॉलम में जो हम लोग अभी फर्स्ट में ऊपर में पासवर्ड डाले वही पासवर्ड को यहाँ पे डालेंगे, यानी कि कंफर्म पासवर्ड डालना है। कंफर्म पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे कैप्चा डालना है, तो कैप्चा हम यहाँ पे डाल लेते हैं। कैप्चा डालने के बाद यहाँ पे साइन अप पे क्लिक कर देना है। तो जो मोबाइल संख्या मैंने यहाँ पे डाला था वो मोबाइल संख्या पे एक वेरिफिकेशन ओटीपी आता है, तो कुछ समय तक हम लोग ओटीपी का इंतजार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेरा ओटीपी आ चुका है, तो सबसे पहले हम यहाँ पे ओटीपी डाल के वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे मेरा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पे गो टू लॉगिन पेज पे क्लिक करना है। तो रजिस्ट्रेशन करने के समय आप लोगों ने जो यूजर नेम क्रिएट किया था और पासवर्ड डाला था वही यहाँ पे डाल लेना है। डालने के बाद यहाँ पे कैप्चा भर लेना है और लॉगिन हेयर पे क्लिक कर देना है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं स्टूडेंट का प्रोफाइल खुल चुका है। तो आज की वीडियो में हम लोगों ने जाना Chancellor Portal में किस तरह से रजिस्ट्रेशन किया जाता है। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।